जी नियूज पोटल के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और आज प्रदेश पर के जितने भी पेट्रोल पंप है उन्होंने हरताल की है पेट कम करने की मांग को लेकर के और उसी का सूर्थेहाल मैं आपको दिखा रहा हूं मैं इस वक्त मौजून हूं गंगापुर सिटी के द मैं फूरफिंगने हरताल के पीट्रवंवतहान है है और आप सकते हैं कि लोग आ रहे हैं हैं लेकिन समय स्थिय कि हड़ताल जिन लोगों को पता था उन्होंने तो कली ही पेट्रल डलवा ली है यह आपनी गाडियों में लकिन पता नहीं था वो लोग यहां आ रहे हैं और कि देख सकते हैं आप इस पर लिखा हुआ है कि पेट्रोल बंद है सांकेति घरताल तस अप्रेल दो हजार इकीस छे वज़े से रातरी बारे वज़े तक पैट्रोल डीजल और ओयल इनकी खरीद और विक्री बंद रहेगी आज पैट्रोल और डीजल के दाम है वो बेहताशा बढ़ते जा रहे हैं और इसी के विरोध हैं अब पैट्रोल संचालक जो हैं पैट्रोल संचालक जो हैं वो लाम बंद हुए हैं क्योंकि आम जन को राहत मिलनी चाहिए बैट कम हो या थोड़ा सा टेकसेज में कम हो सरकार लगने वाला है तेजी से जो दाम बड़े हैं पैट्रोल के उन चीज़ों को लेकर के चलिए मैं आपकी बात करवाता हूं और जो संचालक हैं गिलिप सिंग पैट्रोल पंप के दीपक नरूका जी उनसे हम बात करेंगे कि आखिर क्यों आज पैट्रोल पंप संचालकों ने हर्ताल की है क्यों पैट्रोल पंप जो है वाज प्रदेस वर के बंद रहे हैं लेकर करें लाइव मारे साथ हैं दीपक जी अ बड़्या प्रधेश्भर के जितने भी पैट्रोल पंप हैं वो सारे hard है इसके पीछे बजवात क्या है क्या कार्ना कि राजस्तान में जो वैट है वह पंजाब अर्याना यूपी इन तीनों राज्यों से बहुत जाता है इसके कारदान जो हमारे सीमा में कि पंप है वो जो दूटर पहो यह पंजाब वो वह वह सब करीब बंदरी स्टीडीग पहुंच है और कोजना काल के दोरान फटकाल में जब कीमतों में गरावट आइटी क्रूड कीमतों में तो उस समय इनों ने बेधासा वैट में प्रद्धी कर दी इसके कारण हमारे राजस्थान में खास तोर से बीजल पैटों में और राजयोग तुल्णा में 10 से बारवान दो पर अथि है इससे हम प्रद्धी परवाइट होती है और आम जो अभोक्ता है हम भी उप्भोक्ता के सहने हम आते हैं यह इस महंगाई की महां से बहुत जाते हैं और इसको देखते हुए हमारे कालिस्थान पैट्रोल यह बिलिए आज की लिए जिसके नेत्रत्त में यह आज का बंद क सब्सक्री के 100% बंद के और आज की सांकिति अधाल है कि इसका अगर राजिस्थान को ऐसा नहीं हुआ पच्छीस तारिक बाद में राजिस्थान का प्रत्रत का अंश्चित कामें अश्चाल पर चला जाए और पिल्कुल यह सांकिति अधाल है अचा डिमांड है क्या सरकार इससे रेट में कितना फरक आसकता है जो पड़कार में जो पन डिजल लेगा वह वह स्कुन होता है तर्षकरी होता है तसकरी होता है जालाटा पाजञाब का अग्जाब का है और इसमें में आपको अगर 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 राजस की बित्ली निस्चित तोर से बढ़ेंगी और जो रेवन्यू है उसे भी जादा रेवन्यू उसमें उसमें को आज से तो कुल मिला करके 8-10 रुपे की जो रेट की कीमा रेट है तो कही ना के रिड्यूस हो सकती है अगर सरकार अगर मिला करके पूरे राजस्तान परदिए और हम व्हों पॉर्ण दरूंब है जे ना कि महना है सब दो शांद है कि मांगे को भी इस से मेह क्वार पड़ेगा से और चीजे हो या कोई भी वह पूरे पल राजस्तान पर दढ जाना है तो पूल बिला करके पूरे प्रदेशबर में आज जितने भी पेट्रोल हैं वो सब सांकेति घरताल पर हैं तो यह थे दीपक जी और उनका कहना था कि यह एक सांकेति घरताल है अगर सरकार अंसुना करती है उनकी बातों को तो यह पेट्रोल जो पंप है यह अब 25 तारिक से पूरे प्रदेश पर में अनिश्चित काल के लिए बंद हो जाएंगे क्योंकि ना सिर्फ पेट्रल पंप संचालकों को बलकि आमजन को भी परिशानी उठानी पड़ती है और अगर सरकार बेट कम करती है तो पेट्रल और डीजल के दामों में 8 से 10 रुपे की राहत लोगों को मिल सकती है और सरकार को इसकी और ध्यान देना चाहिए तो कुल मिल सभी का बहुत बहुत देने बाद फिर अगली कोई लाइब मैं आपको दिखाने वाला हूं और कुल मिला करके आज पूरे प्रिदेश वर में जो पेट्रल पंप है वो सब सांकेतिक अरताल पर हैं और देखते हैं सरकार के कानों पर जू रेंगती है नहीं रेंगती है